सोशल मीडिया पर भौकाल दिखाने वाले राजपूत, ब्राह्मण, Bhumihar और kayasth की स्थिति क्या है वो हम आपको बताने जा रहे हैं। जातीय जनगणना की रिपोर्ट महज कुछ दिनों में अब प्रकाशित होने वाली है, पब्लिक डोमेन में आने वाली है, लेकिन उससे पहले स्वर्ण आयोग की रिपोर्ट हम आपको बताने वाले हैं। दलित नेताओं द्वारा शोषित कहे जाने वाले, तथाकथित शोषित कहे जाने वाले राजपूत, ब्राह्मण, Bhumihar और kayasth की स्थिति, वस्तु स्थिति क्या है वो हम आपको बताने आए हैं कि दरअसल इन लोगों का हाथी बिक चुका है, लेकिन ये लोग सिक्कर लेकर के घूम रहे हैं और अपने आप को बहुत बड़ा जमींदार बताते हैं। लेकिन आखिर इनकी सच्चाई क्या है, इनकी हकीकत क्या है, इनकी आर्थिक स्थिति क्या है, जब आप जानेंगे तब आप हैरान रह जाएंगे कि इन लोगों का हाथी कब का बिक चुका है, लेकिन ये लोग सिक्कर लेकर घूम रहे हैं, भौकाल बना रहे हैं, लेकिन स्थिति जानकर आप हैरान रह जाएंगे। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोगों को सहृदय धन्यवाद। अब आते हैं मुद्दे पे। दरअसल जाति जनगणना का अब अंतिम चरण में है, जाति जनगणना का काम अंतिम चरण में है और डाटा एंट्री का काम हो रहा है। वहीं जब जाति जनगणना शुरू हुई थी उस समय से लेकर अब तक मुख्यमंत्री Nitish Kumar हो, लालू प्रसाद यादव हो, Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav हो, जब भी पत्रकार इनसे सवाल करते थे तो इनका ये कहना होता था कि हम जाति आधारित जनगणना जो करवा रहे हैं ये एक तरीके से आर्थिक सर्वेक्षण है और इससे हमें जातियों की स्थिति के बारे में पता चलेगा और उनके सामाजिक और आर्थिक सुधार के लिए सरकार उसी अनुसार कदम उठाएगी। लेकिन आपको बताते चले कि स्वर्ण आयोग की रिपोर्ट इससे पहले कई साल पहले आ चुकी है, जिसमें स्वर्णों के हालातों के बारे में सरकार को जानकारी मिली, एक्चुअल जानकारी मिली। उसके बाद इसे प्रकाशित भी किया गया, पब्लिक डोमेन में भी लाया गया, लेकिन कई बरस बीत चुके हैं, लेकिन सरकार ने ना तो अब तक कोई योजना बनाई, ना ही इनके आर्थिक सुधार के लिए कोई भी कदम उठाया। वहीं आपको बताते चले कि स्वर्णों को, स्वर्णों में चार जातियां विशेषकर आती है, जिसमें राजपूत, ब्राह्मण, Bhumihar और kayasth, ये चारों जातियां स्वर्णों में प्रमुख है। लेकिन आज इनकी स्थिति क्या है, वस्तु स्थिति क्या है, जब आप जानेंगे तब आप हैरान रह जाएंगे कि इनके बच्चे सोशल मीडिया पर भौकाल दिखाते हैं, लेकिन वस्तु स्थिति क्या है वो आप सुनकर ज़्यादा दंग रह जाएंगे कि दरअसल इन लोग का हाथी कब का बिक चुका है और ये लोग सिक्कर लेकर के घूम रहे हैं और अपने आप को बड़का का बड़का आप कह सकते हैं कि नवाब और जमींदार अपने आप को बताते हैं। वहीं आपको बताते चले कि साल 2011 में स्वर्ण आयोग के एक सदस्य की माने तो लगभग ढाई साल के जतन के बाद साल 2013 में आयोग ने अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपी थी, Bihar सरकार को सौंपी थी। मुख्यमंत्री Nitish Kumar थे और उनके सुझाव आज भी फाइलों में धूल झाँक रहे हैं। वहीं स्वर्णों की स्थिति में सुधार के लिए सरकार ने ना तो कोई कदम उठाया और ना ही कोई भी प्रयास किया। वहीं आपको बताते चले कि लगभग दो साल में 25 जिलों में अपने अध्ययन के आधार पर कमेटी ने अपनी रिपोर्ट को सरकार को बताया था कि स्वर्ण जाति के 49% यानी कि उनचास प्रतिशत बच्चे केवल गरीबी के कारण पढ़ाई छोड़ने पर विवश है। यानी कि स्वर्णों स्वर्णों में जो चार जातियां आती है, Bhumihar, brahman, Rajput, kayasth, इसके उनचास प्रतिशत बच्चे पैसे के कारण, आर्थिक तंगी के कारण आगे पढ़ाई नहीं कर पाते हैं और टेंथ के बाद पढ़ाई छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल स्वर्णों का मुख्य पेशा जो है वो कृषि कहा जाता है, खेती कहा जाता है, किसानी कहा जाता है। लेकिन हालात अभी ये है कि राज्य के पचपन फीसदी से ज़्यादा स्वर्ण ऐसे हैं जिनके पास एक एकड़ से भी कम जमीन बची हुई है, जबकि ये अपने आप को जमींदार बताते हैं। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल स्वर्णों की जो वस्तु स्थिति है उसमें Bhumihar, brahman, Rajput और kayasth हैं, जिनमें पचपन प्रतिशत गरीब हैं, गरीबी रेखा से नीचे गुजर बसर कर रहे हैं, लेकिन सरकार की गरीबी रेखा के पैमाने से ये लोग बाहर हैं और ये लोग तथाकथित रूप से कहे जाते हैं कि उच्च तबके के हैं, पैसे वाले हैं, धनाढ्य हैं। लेकिन वस्तु स्थिति क्या है उसे जान लीजिए कि दरअसल Bhumihar हो, Rajput हो, brahman हो, kayasth हो, ये सारे लोग जो हैं अपनी ज़मीनें बेच रहे हैं और लगभग पचपन प्रतिशत से ज़्यादा ये लोग अपनी ज़मीनें बेच चुके हैं। यानी कि आप मान लीजिए कि अगर दस कट्ठा अगर ज़मीन है तो उसमें से साढ़े पाँच कट्ठा ज़मीन बिक चुका है और ये पूरा का पूरा चारों जातियों की स्थिति है। वहीं आपको बताते चले कि Bhumihar जाति, जिसका Bihar में कहा जाता था कि Bihar के पैंसठ प्रतिशत क्षेत्रफल जमीन के मालिक Bhumihar हैं, लेकिन उनकी स्थिति क्या है वो भी जरा जानने की बात है कि Bhumihar, Rajput, brahman और kayasth ये चारों जातियां जो है वो अपने जमीनें बेचने पर मजबूर है। अब पूछेगा कि ये जमीनें आखिर बेच क्यों रहे हैं, तो इसके बहुत सारे कारण हैं, लेकिन सबसे पहला कारण ये है कि दरअसल इन लोगों के पास आमदनी का कोई जरिया नहीं है। इनके बाल बच्चे जो होते हैं वो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि आवारा होते हैं, लफुआ होते हैं। और वही बात है कि हाथी बिक गया लेकिन सिक्कर लेकर के घूम रहे हैं, कमाने वाला एक व्यक्ति है और बैठ करके खाने वाला दस व्यक्ति होता है, जिसके कारण यानी कि कह सकते हैं कि आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, और उसी की स्थिति यह है कि ये लोग जमीन बेचकर खाने को विवश है। नहीं, दूसरा जो मेन मुद्दा है कि ये लोग अपने बच्चे को, मतलब कि इनकी इनकम पच्चीस पैसे की है, लेकिन बेटे को बनाना चाहते हैं आईएएस और उसके लिए आईपीएस बनाना चाहते हैं या बड़ी कंपनियों में जॉब दिलवाना चाहते हैं, जिसके कारण ये लोग कर्ज लेकर के जमीन बेच करके ऊंची शिक्षा के लिए विदेश भेजते हैं या बड़े शहरों में भेजते हैं। दूसरा कारण ये है। तीसरा कारण ये है कि ये लोग ये लोग अपने बेटी की शादी के लिए अपनी ज़मीनें बेचते हैं। और देखा तो यहाँ तक गया है कि ये लोग अपने से दस गुना ज़्यादा औकात वाले परिवार में अपनी बच्ची का घर बसाने के लिए ये लोग अपनी ज़मीनें बेचते हैं। वहीं चौथा कारण जो बताया जा रहा है कि बीमारी, कि दरअसल दलितों को या ओबीसी को सरकार की तरफ से आरक्षण मिलता है, बहुत सारी योजनाओं का लाभ मिलता है, लेकिन ये जो गरीब सवर्ण जो हैं जिनके पास ज़मीनें हैं और इनके घर में कैंसर और ऐसी कोई खतरनाक बीमारी हो जाए तो इन लोगों को ज़मीन बेच करके अपना इलाज कराना पड़ता है, सरकार से भी कोई मदद नहीं मिल पाती है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल आयोग ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि मुख्य पेशा स्वर्णों का खेती है, लेकिन सबसे ज़्यादा जमीन यही लोग बेच रहे हैं। साढ़े दस प्रतिशत से ज़्यादा Bhumihar अपनी ज़मीनें बेच चुके हैं। वहीं राजपूत जो है आठ प्रतिशत से ज़्यादा अपनी ज़मीनें बेच चुके हैं। brahman में यह आंकड़ा फाइव पॉइंट एट प्रतिशत का है, वहीं kayasth में फोर पॉइंट सिक्स प्रतिशत का आंकड़ा है। यानी कि आप कह सकते हैं कि जो लोग जमींदार कहे जाते थे आज जमीन बेचकर अपना गुजर बसर करने को मजबूर है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल पचपन प्रतिशत स्वर्णों के पास एक एकड़ भी जमीन नहीं बची है। वहीं आयोग ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि Bihar में पचपन दशमलव एक प्रतिशत सवर्ण ऐसे हैं जिनके पास एक एकड़ से भी कम जमीन बची है। लगभग तैंतीस दशमलव चार प्रतिशत स्वर्ण आबादी ऐसी है जिसके पास अब कृषि योग्य कोई भी जमीन नहीं बची है। वहीं आपको बताते चले कि बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जमीन बेचने वालों में से जिसको कहा जाता है हमारे बिहारी भाषा में कि गेंडा ओढ़ करके घी पीना। अब जो लोग गेंडा का मतलब नहीं समझते हैं उनको वो रजाई के जगह समझ लीजिए कि रजाई ओढ़ करके घी पीना, यानी कि ये लोग क्या करते हैं कि शहरों में बसने के लिए और शहरों में घर बनाने के लिए अपने गांव की पुश्तैनी जमीन तक बेच देते हैं। और इन लोगों को शर्म तक नहीं आती है कि जो व्यक्ति कोई कोई ऐसा व्यक्ति, हम आपको एक उदाहरण दे रहे हैं कि एक व्यक्ति ऐसा है जो कि अपने बेटे को अपना बाइक तक चढ़ने के लिए नहीं देता है कि ये बाइक मेरा है, तुम कैसे चढ़ोगे, तुम अपना कमा करके बाइक खरीदो। लेकिन वही व्यक्ति अपने पिता के, अपने दादा के, अपने परदादा के द्वारा और मेहनत खून पसीने की कमाई से खरीदी हुई जमीन को बेचने का सपना देखता है और बेचता है, तो वैसे व्यक्तियों को निर्लज्ज ही कहा जाएगा। देखिए बात ऐसा है कि जो कि ये हम न्यूज के अलावा एक व्यवहारिक बात आप लोगों को कहने जा रहे हैं, और व्यवहारिक बात यही है कि जैसे अभी हमने आपको एक मोबाइल दिया कि इस मोबाइल को आप रखिए, ये मोबाइल आपका नहीं है, आपको सिर्फ रखने के लिए दिया गया है, तो क्या आप उस मोबाइल को बेच देंगे? क्या आप उस मोबाइल को तोड़ देंगे? कोई भी व्यक्ति अगर कोई भी चीज़ आपके पास अगर रखता है तो ना तो उसे बेचने का कोई अधिकार आपको है, ना ही उसे तोड़ने का अधिकार है, ना ही बर्बाद करने का अधिकार है। लेकिन आजकल के लोग जो है इस बात को नहीं समझ पाते हैं और अपने अपने तो एक धूर एक इंच जमीन तक नहीं खरीद पाते हैं, एक फूस का मकान तक नहीं बना पाते हैं, लेकिन सोचते हैं कि बाप दादा की जो जमीन है उसको बेच दे, और इसके लिए बहुत सारा एक्सक्यूज दिया जाता है।
कहा जाता है कि मान लीजिए कि मात्र पाँच धूर का प्लॉट है जिसमें कुछ हो नहीं सकता है, तो इसीलिए इसको हम बेच रहे हैं। मान लीजिए कि कोई अगर एक डिसमिल का ही ज़मीन है, उसमें कुछ हो नहीं सकता है, ना घर बन सकता है ना खेती हो सकता है, इसलिए उस ज़मीन को हम बेच रहे हैं। और ऐसा ऐसा बहाना बनाया जाता है, लेकिन उन लोगों को ये नहीं पता कि उनके बाप दादा ने अपने मन को मार करके, अपने पेट को काट करके, खून पसीने की कमाई से फटा हुआ पहन करके, भूखे रात में सो करके उस जमीन को खरीदा था। लेकिन बेचने वाले को आखिर शर्म कहाँ से आती है। और आपको हम अपने बारे में बताते चले कि हम भूखे मर जाएंगे, हमको अगर कैंसर नामक बीमारी भी हो जाएगी, हमको ऊपर का टिकट भी अगर कट जाएगा और इलाज के लिए पाँच लाख रुपए की ज़रूरत पड़ेगी, तो हम कभी भी अपने बाप दादा की कमाई हुई संपत्ति का एक इंच तक नहीं बेचने देंगे और ना ही अपने बच्चे को बेचने देंगे जब तक हमारी चलेगी। और यही बात लोगों को भी समझनी चाहिए कि आखिर ज़मीन का टुकड़ा या आपके पास जो भी पैतृक संपत्ति है उसे बेचने का आपको कोई अधिकार नहीं है, क्योंकि उसे बनाने में आपका कोई योगदान नहीं है। लेकिन निर्लज लोगों को, बेशर्म लोगों को ये सारी बातें समझ में नहीं आती है। वहीं हम चर्चा कर रहे थे कि आखिर स्वर्णों की स्थिति क्या है और स्वर्णों, स्वर्ण आयोग की जो रिपोर्ट आज से कई सालों पहले आई थी, उस पर ना तो सरकार ने कोई ध्यान दिया और ना ही सरकार ने उस पर उसके आर्थिक सुधार के लिए कोई भी कदम उठाया। वहीं जाति जनगणना की रिपोर्ट आने वाली है और जाति जनगणना के बारे में कहा जा रहा कि इससे हमें जातियों की आर्थिक स्थिति के बारे में पता चलेगा, उनकी जनसंख्या के बारे में पता चलेगा, उनके सामाजिक और आर्थिक सुधार के लिए कदम उठाए जाएंगे। लेकिन देख करके तो ऐसा नहीं लगता है कि माननीय नीतीश बाबू, कुशासन बाबू ऐसा कोई कदम उठाने वाले हैं, बल्कि जाति जनगणना जो कराई गई है ये मोदी की काट की तरह है। यानी कि मोदी जहां पे सारे हिंदुओं को एकत्रित कर रहे हैं, चाहे वो पासवान हो, चाहे राम हो, या फिर कुर्मी हो, कोयरी हो, Rajput हो, Bhumihar हो, ब्राह्मण हो, सबको कहा जा रहा है BJP द्वारा कि ना तुम kayasth हो, ना तुम Rajput हो, ना तुम Bhumihar हो, ना तुम पासवान हो, तुम सिर्फ और सिर्फ हिंदू हो। और ये हिंदू को कोर वोटर भाजपा का माना जाता है। लेकिन Bihar में जातीय जनगणना जो कराई गई है, इससे ये बताया जाएगा कि तुम पासवान हो, तुम मल्लाह हो, तुम Rajput हो, तुम ब्राह्मण हो, तुम्हारा ये भगवान है तो तुम्हारा ये भगवान है। और इनको जातियों में विभक्त करके Bihar में जाति आधारित वोट जो होता है तो उसको एक चलन में रखने का ये एक नया तरीका है जिसे सरकार ने अपनाया है। और ये कहा जा रहा कि मोदी के हिंदुत्व कार्ड का ये काट है जो कि सरकार करने जा रही है। जातीय जनगणना की रिपोर्ट भी महज कुछ दिनों में अब प्रकाशित होने वाली है, पब्लिक डोमेन में आ जाएगी। और ये देखना भी बाकी होगा कि आखिर जाति आधारित जनगणना का जो रिपोर्ट आया उसके बाद सरकार ने उनके आर्थिक सुधार के लिए क्या कदम उठाया। आपकी इस मुद्दे पर क्या प्रतिक्रिया है? अपनी प्रतिक्रिया देने के लिए कृपया comment में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.